आप सब को ले चलते हैं एक बहुत ही प्यारा सा सफर पे और विंटर का टाइम है विकेंड है और अगर आप लोग दो तीन दिन का कोई टूर प्लैंड कर रहे हैं तो यह है एक पर्फेक्ट लोकेशन तो चलिए चलते हैं बने रहे हैं व्लोग में कोलकाथा से चार घंटा लगता है अगर आप कार ड्राइफ करते हैं तो लेकिन हम लोग ट्रेन से जा रहे हैं और ट्रेन हम लोग लिए थे हावरा टाटानगर ट्रेन आगे हैं तभी नीचे उतर गये हैं पुरा अंधेरा अंधेरा है और हम हाँ पहुचे हैं जार ग्राम यह वेस्ट बिंग्वाल में ही है जार ग्राम देखते हैं एक्स्प्लोर करेंगे जार ग्राम में क्या-क्या है यह नीचे आटो स्टैंड है अब आटो लेंगे देखे लगे जहां पर मैंने रखा है सीवी एकना ठाना चर्टे चर्टे ठट गई अभी तो सारे साथ बज गिया अभी होटेल जाएंगे और कल और एक जार ग्राम यह थे वो था जार ग्राम राजबारी टूरिस्ट रेजॉट यह बिल्कुल जार ग्राम राजबारी के बगल में ही था हम लोग वी आईपी कॉटेज में स्टे किये थे और यहां पे रुखने के लिए आपको पहले से ही रूम को बुक्ट करवाना है इस रेजॉट पे वी आईपी कॉटेजी सबसे अच्छा है यहां पे रूम भी बहुत बड़ा है बाहर का आउटसाइड सीन भी बहुत अच्छा है हम लोग होटेल रूम पे यह है बेड़ और मैं जहां बैठी हूं मुझे सोफा है ऐसा तो हम लोग अभी फ्रेश होके निकल पा रहे हैं कोई एक मंदीर जा रहे हैं क्या नाम है मंदीर का साइट सीन करने के लिए आप कार भी बुक कर सकते हैं और टोटो भी एवलेबल है हम लोग जहां पे जिस रिजॉर्ट पे रुके थे वहीं से ही कार को बुक कर लिया था तो हम लोग मंदीर में एंट्री कर चुके हैं और ये सब दुकान हैं यहाँ पे जहाँ पुजा का सवान आप लोग खड़िच सकते हैं यहाँ पे प्रशाद, फूल, सब कुछ आपको अवलेबल था ये मंदीर 500 साल पुराना है और मंदीर के ठिक सामने ही ये जो नदी देख रहे हैं इसका नाहें डुलूम नदी चारो साइड आपको हड़ियाली ही नजर आएगी और बीच में ये नदी ये देख के बहुत अच्छा लगता है शहर में भीर भार को छोड़ के ये बहुत अच्छा लगता है डुलूम नोदी तोटा सही है तो बारिश का पानी में जब भर जाएगा तब बहुत जादा हो जाता है पानी हम लोग नेक्स्ट विजिट करने के लिए गए जार ग्रम राजबारी राजबारी के अंदर में तो हम लोग जा नहीं सके क्योंकि कोरोना के चलते ये आपको ऐलाव नहीं किया गया था जो कि पहले से बुख करके था वो ही लोग सिर्फ राजबारी के अंदर जा सकते थे अब हम लोग आ चुके हैं क्रिश गार्डन पे जिसे रोस गार्डन भी कहते हैं मैं पूरा व्यू आपको दिखा रही हूँ कितना खूबसूरत लग रहा है देखिए अगर आपके साथ बच्चे हैं तो जरूर उसे इस गार्डन में ले के आए क्योंकि यहां पे जूला है और फिश एक्यूरियम है मैं छोटे से छोटे चीज़ को भी कैप्चर करने का यहां पे कोशिश की हूँ ताकि आप सबको मैं दिखा सकूँ आपको एक इन्फो दे सकूँ ताकि आप लोग भी उसी तरह कस्टमाइज करके आ सकते हैं नेक्स्ट है ट्राइबल म्यूजियम लेकिन हम लोग का किसमत अच्छा नहीं था मंडे बंद रहता है और हम लोग बाहर से ही घुम के निकल आए हैं नेक्स्ट हम लोग पहुँच गए चिलकी गर राजबारी इस राजबारी का वीडियो शूट नहीं कर पाए थे इसलिए आप लोगों को फोटो ही दिखाएं तो ये था डे टू का सफर और हम लोग निकल पड़े सुभा सुभा और देखिए चारो तरफ हरियाली ही हरियाली है बहुत ही मन अच्छा हो जाता है इतना ग्रिनरी देखने के बाद तो अभी हम लोग जा रहे हैं बेल पाहारी और फर्स्ट जो स्पॉर्ट देखेंगे वो है घागरा वाटरफॉल तो चलिए ये है घागरा वाटरफॉल मैं अच्छे तरह से अपने कैमरे में कैप्चर किया है देखिए ये इस जगह का फेमस टुरिस्ट पॉर्ट है घागरा वाटरफॉल और काफी टुरिस्ट भी आए हुए थे यहाँ पे बेल पाहरी में काफी ज्यादा टुरिस्ट पॉर्ट है जैसे खांडरानी लेक है तारफेनी बैरेज है धानी कुसुम वाटरफॉल है काक्रा जोर तो ये निया डेस्टिनेशन है कांडरानी लेक ये एक परफेक्ट पिक्निक स्पॉट है काफी लोग यहाँ पे आके पिक्निक मना रहे थे ये लेक के साइड में बैट के और मैं यहाँ पे जालमुरी एंजॉय कर रही थी काफी टेस्टि बना हुआ था जालमुरी अब हम लोग आ चुके हैं धागी कुसुम वाटरफॉल देखने के लिए छोटा सा ही है ये वाटरफॉल जितना हो सक है मैंने कैप्चर किया है ये हम लोग जा रहे हैं टुवर गादरासानी हेल और यहाँ पे कुछ लोग बैट के मिट्टी का बरतन बेच रहे थे आज का दिन था हम लोग का लास्ट डे मतलब थर्ड डे और यह है रामिश्वर्ट टेंपल गोफी बलब पूर में था काफी बड़ा सा टेंपल है मतलब बेसिकली यह जगा है जार ग्रम यह आपको अगर आप लोग इंप्रेस्ट रखते हो फॉरेस्ट ओल टेंपल रॉयल प्लेसे और लेक्स देखने के लिए वाटर फॉल देखने के लिए तो एक परफिक डेस्टिनेशन प्लेस है यह है जि टाइप ऑफ बर्ड्स है यहां पर और वाच टावर भी है उस पर चरके आप अच्छा से व्यू ले सकते हैं काफी सारा बर्ड्स यहां पर आए हुए थे उस टाइम यह एलिफेंट का फुट्प्रिंट से और हम लोग आ चुके हाती बारी यह रिशी वालमी की आश्रम है और फाइनल और लास्ट व्यू था हम लोग का शुबॉर्णो लेखा रिवर उफ अमेजिंग अमेजिंग इस लुक जस्ट अमेजिंग चारों तरफ का व्यू देखिए एक बार शान्थ रिवर बस बहता चला जा रहा है मौन्सून सिजन में न यह पुरा भर के एकदम उपर तक उठ जाता है पानी तीन दिन का सफर खतम करके आ चुके हम जारग्रम स्टेशन पर और फिर बैक तो पैविलियन बैक तो पोलकाता होप यू लाइक दिस वीडियो सी यू आल इन मैं नेक्स वीडियो तिल देट टाटा बाई बाई